सब्सक्राइब कीजिए हमारी चानल को और साथी साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि चानल पे आने वाले नियो वीडियो आपको तुरंत मिल जाए नमस्ते दोस्तों स्वागत आपका हमारी चानल में और आज की कहानी का नाम है बुद्ध की सीख जब भगवान पुद्ध सद्विचारों का प्रचार करने के बाद राजजग्रह लोटे लेकिन नगर में सन्नाटा था उनके अनुए अन्यों ने उन्ने बताया भगवान एक राक्षिसी को बच्चे का मास खाने के लट लग गई है नगर के अनेक बच्चे गयाब हो गये है इसी कारण नागरिकों ने या तो नगर छुड़ दिया है या वे अपने घरों में दुख्के बेटे हैं भगवान बुद्ध को यह भी पता चला कि उस राक्षिसी के कई अनेक बच्चे है एक दिन बुद्ध राक्षिसी के अनुपस्तिती में खेल की बहाने उसके छोटे बच्चे को अपने साथ ले आई राक्षिसी जब घर लोटी तो अपने बच्चे को गाया पाकर बेचन होटी सबसे छोटा होने के कारण उसका उस बालक से अधिक लगाव था बेचने में ही उसने अपनी रात काटी सुबह जोड-जोड से उसका नाम पुकार कर उसे धुन बच्चे संत है वो अंतर्यामी है वो उसकी मदद जरूर करेंगे वह उनके पेरों में गिरकर बोली हे बगवान मेरा बच्चा कहा है यह बताईए उसे कोई हिंशक पसुल न खापाई ऐसा आशिरवात दीजे तभी बुद्ध ने कहा इस नगर के अनेक बच्चों को तुम ने ने बख्चा है क्या तुमने कभी सूचा कि उनकी माता पिता कैसे जिन्दा रह रहे होंगे बुद्ध के बच्चन सुनकर वह पच्चा तापकी आगने में जलने लगी उसने संकल्प किया कि अब वहा हिंसा नहीं करेगी बगवान बुद्ध ने उसे समझाया कि वास्त सुक दूसरों को दुख देने या दूसरों का रक्त बहाने में नहीं अपी तो उन्हें सुक देने में हैं उसके बाद भगवान बुद्ध ने उसका बच्चा उसे वापस कर दिया